नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sarkari भारत में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन आर्मी के अंदर मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस MES के अंदर रिक्रूटमेंट आपको 2024 में देखने को मिलेगी, उसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं। तो एक काफ़ी बड़ी वैकेंसी आपको देखने को मिल सकती है और काफ़ी बड़ी भर्ती होगी, कई सारे पदों पर ये वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। ठीक, तो जो भी मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए एक तरीके से एक्सपेक्टेड ही है, क्योंकि ये वैकेंसी अब आपको देखने को मिलने वाली है। आपने कई सारे इसके बारे में न्यूज़ वगैरह देखी ज़रूर होंगी। तो इंडियन आर्मी के अंदर मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस में MES की रिक्रूटमेंट आपको देखने को मिलती है। इसमें अगर हम बात करें कि सर कितने पदों पर ये वैकेंसी आएगी, तो मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में पहले ही बता देता हूँ कि आखिरकार है क्या। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं मेरे भाई, तो देखिए सबसे पहली बात यह है कि अगर आपका किसी भी प्रकार का कोई भी क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, आपके कमेंट का आंसर ज़रूर दिया जाएगा। आपके कमेंट का आंसर ज़रूर दिया जाएगा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। पाँच मिनट के अंदर ही आपके कमेंट का आंसर दिया जाएगा। सबसे पहले अगर हम बात करें तो इसमें कुल मिलाकर सात आठ पोस्ट पर यह वैकेंसी देखने को मिलेगी, जिसमें मैट के पदों पर लगभग सत्ताईस हज़ार पदों के करीब वैकेंसी देखने को मिलने वाली है, जिसका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, टेंथ है, सिर्फ दसवीं पास हुए हैं। एमटीएस की बात करें तो ग्यारह हज़ार तीन सौ सोलह टेंथ पास होना चाहिए। स्टोर कीपर के लिए एक हज़ार छब्बीस, टेंथ ट्वेल्थ और टाइपिंग होनी चाहिए। ड्रॉट्समैन की बात करें तो नौ सौ चवालीस पदों पर बारहवीं पास होना चाहिए। <clears throat> सुपरवाइजर, बैरक स्टोर ऑफिसर और आर्किटेक्ट कैडर ए के लिए यहाँ पर पाँच सौ चौंतीस, एक सौ बीस और चवालीस, इसके लिए आपको ग्रेजुएशन होना चाहिए। तो स्टोर कीपर ड्रॉट्समैन के लिए आपके पास ट्वेल्थ होना चाहिए। स्टोर कीपर के लिए आपके पास टाइपिंग भी होनी चाहिए, जिसमें thirty five W P M English और थर्टी डब्ल्यू पी एम हिंदी यहाँ पर पूछी जाती है। मैट एम टी एस के लिए सिर्फ दसवीं पास होना चाहिए। बाकी सुपरवाइजर, बैरक स्टोर ऑफिसर और आर्किटेक्ट कैडर के लिए सिर्फ आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए। कुल मिलाकर ये वैकेंसी जो देखने मिलने वाली है वो इकतालीस हज़ार आठ सौ बाईस पदों के करीब देखने को मिलने वाली है। देखिए ये जो भी चीज़ बता रहा हूँ मैं 99% है, ये मान लीजिए एक तरीके से एक्सपेक्टेड ही है, क्योंकि ये न्यूज़ कई सारी जगह आपको देखने को मिल रही होंगी। इसमें थोड़ा सा मैं डिटेल में आपको दे, देता हूँ कि इसमें क्या रहता है प्रोसीजर। इसमें अगर हाइट की बात करते हैं मेरे भाई, तो इसमें मेल कैटेगरी के लिए 170 सेंटीमीटर हाइट देखने को मिलती है, जबकि फीमेल कैटेगरी के लिए यहाँ पर 157 सेंटीमीटर हाइट देखने को मिलती है। जबकि मेल कैटेगरी के लिए 5 किलोमीटर की रनिंग होती है 24 मिनट में, और फीमेल कैटेगरी के लिए सोलह सोलह सौ होगा, सोलह सौ मीटर की रनिंग होती है 8 मिनट में। तो ये आपको रनिंग वगैरह देखने को यहाँ पर मिल जाएगी।
इसमें सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है, तो सिलेक्शन प्रोसेस के बाद बहुत आसान होता है एक तरीके से। इसमें सबसे पहले रिटन टेस्ट होगा, पोस्ट के हिसाब से यहाँ पर फिजिकल होता है, document verification after medical exam होता है। यहाँ पर मेडिकल पहले भी हो सकता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बाद में भी हो सकता है, तो इसमें आपको इतना ज़्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता है ही नहीं। यहाँ पर देखें तो इसमें कुल मिलाकर इकतालीस हज़ार प्लस पदों पर वैकेंसी आपको देखने को मिलने वाली है। इसमें जो फीस रहती है वो मिनिमम ढाई सौ रुपये यहाँ पर फीस देखने को मिलती है, लेकिन ये तो आपको अब जब नोटिस आएगा उसके हिसाब से क्लियरली हो पाएगा, तो इसके बारे में अभी बात करना बेकार की बात है। उम्र सीमा की बात करें तो इसमें 18 से 27 वर्ष के अभ्यर्थी इसमें फॉर्म फिलअप अपना कर सकते हैं। इसमें सैलरी तो नॉर्मल सी बात है, अच्छी ही होती है। इसका जो एग्ज़ाम पैटर्न होता है मेरे भाई वो ऑफलाइन मोड पर होता है, यानी कि ओ एम आर बेस्ड यहाँ पर परीक्षा देखने को मिलती है। हंड्रेड क्वेश्चन होते हैं, हंड्रेड मार्क्स के होते हैं, टू आवर्स यानी कि दो घंटे का समय दिया जाता है। नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर वन बाई फोर्थ की जाती है, यानी कि वन फोर्थ की यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग देखने को मिलती है। कुल मिलाकर अगर यहाँ क्वेश्चंस की बात करें <clears throat> तो जो सौ क्वेश्चन होते हैं जिसमें पच्चीस क्वेश्चन आपके रीजनिंग के होते हैं, पच्चीस क्वेश्चन आपके जीके जीएस के देखने को मिलते हैं, पच्चीस क्वेश्चन आपको यहाँ पर मैथ के देखने को मिलेंगे और पच्चीस क्वेश्चन ही यहाँ पर आपको इंग्लिश के देखने को मिलेंगे। तो कुल मिलाकर सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स के, टू आवर्स का यहाँ पर टाइम पीरियड होता है, वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग होती है। ये एग्जाम पैटर्न है, वन टायर एग्जाम होता है, यानी कि सिर्फ एक ही परीक्षा आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाली है। क्लियर है? तो ये था सारा का सारा डिटेल। यहाँ पर उम्र सीमा की बात करें तो ओबीसी के लिए यहाँ पर तीन साल की छूट देखने को मिलती है, जबकि एससी और एसटी कैटेगरी के लिए यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो पाँच साल की छूट यहाँ पर देखने को मिलती है, जो कि गवर्नमेंट के नॉर्म्स के हिसाब से होती है, जो कि आपका रिजर्वेशन होता है उसके हिसाब से। क्लियर है? बाकी इसका नोटिफिकेशन जल्द ही देखने को मिलने वाला है, तो कब देखने को मिल सकता है, तो देखिए एक्सपेक्टेड है इसका नोटिफिकेशन फरवरी के करीब आपको देखने को मिलने की संभावना है। तो उम्मीद है जल्दी इसका नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। कई सारी इसके बारे में न्यूज़ आपने सोशल मीडिया पर भी देख रखी होंगी। उम्मीद है आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा और सेशन क्या है, इसमें जो भी न्यूज़ है वो अच्छी लगी होगी। और अगर आपका किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, आपके कमेंट का आंसर ज़रूर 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 दिया जाएगा। ठीक है, तो ये भर्ती आने वाली है, इसके चांसेस बहुत ज़्यादा हैं क्योंकि एक लंबे अंतराल के बाद ये वैकेंसी आपको देखने को नहीं मिली थी, मिली है। बहुत लगभग दो साल पहले ये वैकेंसी आपको देखने को इस, इस तरीके से देखने को मिली थी। तो उम्मीद है सेशन ठीक रहा होगा। Thank you for watching this video.